Hi guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम आपके साथ share करने वाले हैं gajar ka halwa recipe, जो बनाना बहुत ही इजी है, लेकिन टेस्ट में क्या बात है। लोग खाने के बाद आपसे रेसिपी पूछेंगे कि आपने ये कैसे बनाया। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब के बटन पर जब क्लिक करेंगे तो आपको बेल आइकन नज़र आएगा। बेल आइकन को टच करेंगे तो आपको थ्री ऑप्शन मिलेगा, फिर आपको ऑल के बटन पर क्लिक करना है।
सबसे पहले मैंने गाजर को छीलकर उसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। मैंने यहाँ पे 2.5KG गाजर, 500 एम एल दूध, 250 ग्राम Mawa, 200 ग्राम देसी घी, 200 ग्राम के करीब मैंने चीनी लिया है, 100 ग्राम काजू, 7 से 8 हरी इलायची लिया है।
सबसे पहले मैंने कढ़ाई को गर्म किया और उसमें 200 ग्राम के करीब मैंने देसी घी डाला है। जब घी मेल्ट हो जाएगा तो उसमें कसा हुआ गाजर डाल देंगे। गाजर को हम 10 मिनट तक घी के साथ भुनेंगे और 10 मिनट के बाद हम इसमें 500 एम एल के करीब मैंने मिल्क डाल दिया है। फिर इसे मिल्क के साथ भी 10 से 15 मिनट तक हम भुनेंगे। मैंने यहाँ पे दो कढ़ाई का यूज किया है क्योंकि एक कढ़ाई में मेरा पूरा गाजर नहीं आ पा रहा था, तो मैंने दूसरी कढ़ाई में थोड़ी क्वांटिटी ट्रांसफ़र कर ली है और सेम प्रोसेस कर लिया है। और उसे जब भुनने के बाद क्वांटिटी कम हो जाएगी तो मैं एक ही कढ़ाई में उसे ट्रांसफ़र कर लूँगी। इसे मिश्रण एक समान हो जाएगा। मैंने यहाँ मिल्क के साथ 10 से 15 मिनट भुनने के बाद 250 ग्राम Mawa डाला है। Mawa मैंने दोनों कढ़ाई में थोड़ी-थोड़ी ट्रांसफ़र कर ली है और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। यहाँ पर मैंने दूसरी कढ़ाई का भी एक ही कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है क्योंकि भुनने के बाद हमारी क्वांटिटी आधी हो जाती है। हमें गाजर को तब तक भूनना है जब तक कि इसका पानी सूख ना जाए। जब इसका पानी सूख जाए तब इसमें हम 7 से 8 कुटी हुई इलायची पाउडर डाल देंगे।
फिर 200 ग्राम के करीब मैंने शुगर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर डालें, बीच में टेस्ट भी कर सकते हैं, अगर कम या ज़्यादा हो तो फिर आप बाद में भी डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छे से चलाकर खुल ढक्कन हटा के भुनेंगे मीडियम आंच पे। और हमें ढक्कन नहीं लगाना है, इसे हम तब तक भुनेंगे जब तक इसमें से ऑयल नज़र ना आने लगे। दूसरे साइड मैंने 100 ग्राम के करीब कैशू नट लिया है, उसे दो मिनट दो से तीन मिनट तक घी के साथ फ्राई कर लिया है। और इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। पकने के बाद हलवा का कलर बिल्कुल रेड नज़र आने लगेगा, तब हम समझ जाएंगे कि हमारा हलवा रेडी हो गया है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये बिल्कुल फ्री है। Thank you for watching my video.